Jai Hind everyone, welcome back to my channel. This is Shivangi Bhatt and today we will be covering our topic uh, Factors Affecting National Integration uh, या नेशनल इंटीग्रेशन का सेकंड पार्ट। तो इंट्रोडक्शन देखो, जैसे मैंने आपको पहले ही वीडियो में बताया था कि हमारी जो कंट्री है उसमें बहुत बहुत डाइवर्सिटी है, रिलीजन के मैटर में, लैंग्वेज के मैटर में, कास्ट के मैटर में, uh, मतलब काफ़ी सारी उसमें डिस्पैरिटीज़ हैं, डाइवर्सिटीज़ हैं। तो इसलिए बहुत सारे ऑब्स्टिकल आ जाते हैं एक नेशनल इंटीग्रेशन की फीलिंग को अचीव करना। तो पहला आपका भैया फैक्टर क्या है, कल्चरल एस्पेक्ट। इंडियन सोसाइटी भैया मल्टी रेशियल, ठीक है, और मल्टी रिलीजियस डाइवर्स कंट्री है, तो इसमें भैया बहुत कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, ठीक है। और जो कल्चर है अपना, देखो हर इंसान ना अपने रीजन से ज़्यादा कनेक्टेड होता है rather than the entire nation. जैसे अगर मैंने अ, किसी से मैं पूछूँ, जैसे कोई राजस्थानी है, अगर उससे हम पूछें कि आप अ, राजस्थानी या इंडियन, तो वो ज़्यादा कनेक्ट ना अपने अपनी जगह से करेगा, कहेगा मैं राजस्थानी हूँ, या जैसे मैं उत्तराखंड से बिलोंग करती हूँ तो मैं खुद अपने मतलब उत्तराखंड से कनेक्टेड हूँ कि यार हाँ मैं पहाड़ से हूँ, ठीक है। तो हम पहले अपने ना रीजन से ज़्यादा कनेक्टेड होते हैं रादर देन नेशन। तो इसकी चीज़ के चलते भी मतलब ये एक ऑब्स्टिकल क्रिएट हो जाता है थोड़ा, ठीक है। तो कल्चरल वाइज भी there is a problem. Political wise देखो, अपना स्टेटस बनाने के लिए, ठीक है, पॉलिटिकल पार्टीज़ क्या करती हैं, ठीक है, वो अलग-अलग ग्रुप्स क्रिएट कर लेती हैं। अ, जैसे कि वो बोलती हैं कि भैया आप, अ, राजस्थान की पार्टी है वो हमको वोट दे, ठीक है, हम मतलब उसका वो करेंगे, मतलब एक बना दिया, या कास्ट वाइज फ्रैगमेंट कर दिया कि भैया इस कास्ट के लोग हमें वोट दें, हम, हम आपके लिए काम करेंगे, इस कास्ट के हमें दें, ठीक है। तो ये चीज़ ना पॉलिटिकल, वो, वो इंसान के तो खुद का, वो पॉलिटिकल पार्टी का तो खुद का मोटिव होता है, लेकिन उसके चलते हमारी जो नेशन है ना उसकी एकता पे थोड़ी बात आ जाती है, आँच आ जाती है, कह सकते हो। फिर लैक ऑफ एजुकेशन, भैया जब से हमारा पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस हुआ है 1947 से, ठीक है, जो लोग हैं, ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि हमारी कंट्री ने कंप्लीट एजुकेशन या लिटरेसी रेट को अचीव करा है, अभी भी काफ़ी लोग हैं जो अनएम्प्लॉयड हैं और इलिटरेट हैं, ठीक है। तो उनको ईजिली बहकाना ईजी होता है कि भैया आपके लिए हम ये करेंगे, ऐसा करेंगे, तो भैया वो बहक जाते हैं। दंगे क्यों हो जाते हैं इतने, अभी रिसेंटली आपका दिल्ली रायट्स हुए थे, ठीक है, तो ये क्यों हो गए थे भैया, आपस में कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हुई and they created a scene, है ना। तो उनको जल्दी मिसगाइड करना ईजी होता है, ठीक है। और जो, अ, लोग होते हैं ना, जिन, जिन जो अपना इंटरेस्ट देखते हैं, तो वो भी मतलब आराम से उनको घुमा देते हैं, मतलब जहाँ को वो करते हैं। फिर आपका कम्युनलिज्म आ जाता है कि रिलीजन वाइज, अ, वो करना, अ, रिलीजन वाइज रायट्स हो गए, देखो कितने सारे आपके रायट्स हो गए थे, अभी रिसेंट एग्जांपल ही देख लो, दिल्ली रायट्स हुए थे आपके, ठीक है, कम्युनल रायट्स, ब्लड बाथ, ठीक है। तो भैया इससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम पहुँच जाती है हमारी कंट्री को, ठीक है। तो कम्युनलिज्म की फीलिंग भी नहीं होनी चाहिए कायदे से, ये भी मतलब एक ऑब्स्टिकल है। फिर हम कास्टिज़म पे आते हैं। कास्टिज़म तो भैया एक बहुत बहुत गंदा रोल प्ले किया है इसने पॉलिटिक के मैटर में, ठीक है। रिजर्वेशन पॉलिसी, ठीक है, और इससे ना मतलब बहुत एक बड़ा एक वो बन चुका है, मतलब एक बहुत बड़ा गैप बन चुका है, ठीक है, कि लोग ना कनेक्टेड वो फील नहीं करते हैं, ठीक है। वो जैसे आप देखोगे कि इंटर कास्ट मैरिज को इतने लोग प्रमोट नहीं करते हैं, ठीक है, तो उसका, उसके पीछे का एक वो क्या है कि वो लोग ना अभी भी मतलब अपने ही, अपने ही नटशेल के अंदर हैं। देखो मैं ये नहीं कहूँगी द थिंग इज़ रॉन्ग और राइट, ठीक है, अभी तो हम बस ये देख रहे हैं कि ऑब्स्टिकल क्या क्या है। तो भैया ये भी एक ऑब्स्टिकल है हमारे देश के लिए, ठीक है, एक National Integration की फीलिंग को अचीव करना। फिर रिलीजनलिज्म आ जाता है, जैसे कि अलग-अलग लोग हैं, उनके अलग फूड हैबिट, ड्रेस, लैंग्वेजेस, ठीक है, तो ये भी आपका एक बहुत वो है। जैसे आप अभी मैं, मुझे एक, एक और एग्जांपल याद आया, जैसे अभी जो आपके, अ, ईस्ट, नॉर्थ ईस्ट की तरफ के जो आपकी वो हैं, आपकी जो स्टेट्स हैं, तो वहाँ पे बहुत होते हैं। अब उनके, उनका जो एक बॉडी स्ट्रक्चर है उसको देख के बहुत लोग बोलते हैं कि भैया ये तो चाइनीज़ हैं या कुछ ऐसा, ठीक है। तो मतलब अब वही चीज़ें हैं, तो यार दीज थिंग्स, ये चीज़ें क्या करती है, ये चीज़ें इनडायरेक्टली यार एक आप मतलब ना एक नेशन को एक, एक मतलब you are doing a very wrong thing, ठीक है, जिससे आपके देश की जो स्पिरिट है ना वो आपकी लो हो रही है, ठीक है, और इंटीग्रेशन की स्पिरिट भी कम हो रही है। तो ऑफेंसिव कमेंट्स पास करना, these things are just, they are very very wrong, you know. Being a NCC cadet, ठीक है, I would really ask you, ठीक है, कि ये चीज़ें एटलीस्ट आप लोग तो मत करा करना, ठीक है, और अगर आप किसी को देखें तो उसको आप रोकने का भी ट्राई करना। तो अब लिंग्विस्टिक फैक्शनलिज्म, ये भी चीज़ें काफ़ी बढ़ जाती हैं, जैसे किसी की लैंग्वेज का मजाक उड़ाना, ठीक है, कि भैया वो तो ऐसा, वो तो ऐसा। इनफैक्ट देखो हमारे इंडिया के अंदर ही मजाक उड़ाना, आपने देखा होगा किसी फॉरेनर का हम इतना नहीं उड़ाते, हम बोलते हैं हाँ यार दिस पर्सन इज़ स्टैंडर्डाइज्ड, ये बंदे का तो यार स्टैंडर्ड है, वाओ कितनी सेट इंग्लिश बोल रहा है, है ना, वाओ कितनी सेट इनकी लैंग्वेज है, है ना। लेकिन तो हम, हम अपनी कंट्री के ही लोगों का अगर लैंग्वेज के तौर पे मजाक उड़ाएँगे तो ऐसे में हम कैसे अचीव करेंगे, ठीक है, अपना मोटिव, और हमारी कंट्री की डेवलपमेंट कैसे होगी। फिर सोशल डिस्पैरिटी, भैया वही चीज़ें हैं कि गरीब अमीर के बीच में जो गैप है भैया वो भी बढ़ता जा रहा है, ठीक है, और इससे इम्बैलेंस हो जा रहा है, ठीक है। जो गरीब लोग हैं भैया वो रिच लोगों से भी मतलब एक, एक, एक जुड़ाव नहीं रख पा रहे, ठीक है, मतलब एक इंडियन के तौर पे मतलब फीलिंग नहीं आ, ला पा रहे हैं, ठीक है। जो रिच पीपल हैं, ठीक है, वो भी, ठीक है, उनका भी एक अलग ही फैक्शन बन जाता है कि we are the rich people, ठीक है। अब जो गरीब लोग हैं उनका अपना खुद का बन जाता है कि हाँ यार हम भी गरीब आप भी गरीब, ठीक है। तो इससे भी आपकी सोशल डिस्पैरिटी बढ़ती है। इकोनॉमिक, ठीक है, ये आप मैंने आपको समझा दिया। करप्शन और लैक ऑफ कैरेक्टर, ठीक है, तो इससे भी भैया आपकी बहुत प्रॉब्लम्स होती हैं। अच्छा देखो, अब हम बात करते हैं कि नेशनल इंटीग्रेशन को हम अचीव कैसे कर सकते हैं। जो इंटीग्रेशन की फ़िलासफ़ी है तो ये किस चीज़ पे बेस्ड है कि कमिटमेंट पे बेस्ड है और हम सब एक दूसरे की रिस्पेक्ट करें, उनकी उनकी कल्चर रिस्पेक्ट उनकी culture caste language creed region सब चीज़ों की रिस्पेक्ट करें तो इससे ही आपका नेशनल इंटीग्रेशन आ जाता है। देखो कल्चर को एज अ यूनिफाइंग फैक्टर माने हम लोग, है ना? सेक्युलरिज्म को प्रमोट करें कि भैया अगर कोई किसी रिलीजन का है तो हम उसके रिलीजन की रिस्पेक्ट करें, ठीक है? और वो हमारी रिस्पेक्ट करें इन टर्न तो इससे आपका काफ़ी कम्युनलिज्म कम होता है, क्योंकि देखो कम्युनलिज्म के जो बीज थे, है ना, वो तो भैया जब ब्रिटिशर्स ने रूल किया था तो वो तो कब के बो के चली गई है, लेकिन ये देखो ना कि उन्होंने बीज तो बो दिया और हम लोग अभी भी उसी चीज़ में उलझे हुए हैं, है ना, तो ये चीज़ ठीक नहीं है। तो लोगों में डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए specially on the ground of religion and caste. फिर रोल ऑफ पॉलिटिक्स, ठीक है, तो भैया पॉलिटिक्स को सेपरेट करना चाहिए रिलीजन से विद स्ट्रिक्ट लॉज, ठीक है, ताकि भैया कॉमन मैन और पॉलिटिशियंस इनका मतलब कॉमन मैन का एक्सप्लॉयटेशन ना हो सके विद पॉलिटिशियन जिनका अपना खुद का इंटरेस्ट है उस चीज़ में। इकोनॉमिक यूनिटी, नेशनल इंटीग्रेशन के सेक पे इकोनॉमिकली भी देखना चाहिए भैया, गवर्नमेंट को देखना चाहिए कि वो गरीब लोगों के लिए काफ़ी सारे प्रोविजंस निकाले, प्रावधान निकाले, है ना, जिनसे गरीब लोगों की मतलब हेल्प हो सके। मतलब हेल्प तो हो जाती है ना, लेकिन फिर वही पॉइंट है कि करप्शन आ जाता है बीच में, ठीक है, गवर्नमेंट निकालती भी है रूल्स तो भैया जैसे अभी मेरे एरिया में अभी रिसेंटली एक जन मतलब एक वो खुला है, एक जहाँ पे जन रसोई करके, अब वहाँ पे मैंने देखा कि गरीब लोग तो लगे ही लगे हैं, साथ में वहाँ पे अमीर लोग भी लगे हैं, ठीक है, खाना खाने के लिए। अब यार दिस इज़ नॉट डन, है ना, तो मतलब यू तो आप अगर ऐसे करोगे तो फिर उनके खाते में क्या ही जाएगा, गरीब लोगों के खाते में। फिर डिग्निटी ऑफ इंडिविजुअल, भैया हर इंसान को एक इक्वल डिग्निटी के साथ हमको रिस्पेक्टफुल वे से देखना चाहिए, irrespective of the religion, region, language, caste and creed, ठीक है, इस चीज़ के चलते। एजुकेशन बहुत पावरफुल वेपन है भैया, जितना आप एजुकेश एजुकेटेड होगे, ठीक है, उतना आप अवेयरनेस सीख कर पाओगे, ठीक है, और बच्चों के एजुकेशन एन जी ओज़ के थ्रू भैया हेल्प करना। इमोशनल यूनिटी, जैसे आपने देखा होगा जब राष्ट्रगान बजता है तो कैसे एक एक मतलब ऐसी इतनी भारी फीलिंग आती है कि यार हाँ ये हमारा देश है, तो वही है आपकी इमोशनल यूनिटी, ठीक है। नेशनल लैंग्वेज, ठीक है, नेशनल लैंग्वेज को एक बैरियर कंसिडर नहीं करना चाहिए, ठीक है, आप जिस लैंग्वेज में कंफर्टेबल हुई यू कैन टॉक, ठीक है, वो नेशनल लैंग्वेज को क्रिएट करके कि यही आपकी नेशनल लैंग्वेज है, तो भैया इससे भी पीपल कैन गेट हर्ट। तो proper use of media, media का अच्छा यूज़ करना चाहिए जिससे भैया लोगों तक चीज़ें पहुँचें, फैलें, ठीक है। कंक्लूजन क्या है? कंक्लूजन बस यही है यार कि एनलाइटन एनलाइटमेंट से हो सकता है ये चीज़ आपकी, नॉलेज से, एजुकेशन से ये चीज़ आपकी फैल सकती है, ठीक है। जितना हम ये चीज़ बोलेंगे, फैलाएंगे, अवेयरनेस क्रिएट करेंगे, ठीक है, कि भैया हम एक ही मदरलैंड से बिलोंग करते हैं ना आफ्टर ऑल तो, ठीक है, भारतवर्ष से बिलोंग करते हैं, ठीक है। अब उससे क्या फ़र्क पड़ता है कि आपका क्या रिलीजन है क्या नहीं है, आफ्टर ऑल तो आप एक ह्यूमन बीइंग हो, है ना। तो ये वाली जो वीडियो है, देखो एज I told कि नेशनल इंटीग्रेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और मैंने अपनी तरफ से बेस्ट ट्राई किया है कि मैं आपको बहुत अच्छे तरीके से समझा सकूँ। और लेकिन अगर आपको स्टिल कोई वो हो प्रॉब्लम हो, कमेंट हो, तो आप उसे कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा, ठीक है, मैं उसको ठीक करने की कोशिश करूँगी। और देखो इसमें से जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है ना, ये सारा ही इम्पोर्टेंट है, ठीक है। जैसे इसमें क्या है आपका कि कौन से कौन से ऑब्स्टिकल है कि किन चीज़ों की वजह से हम नेशनल इंटीग्रेशन को अचीव नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। तो ये सब आपको एटलीस्ट टॉपिक तो पता होने ही चाहिए कि कौन से कौन से हैं और हम नेशनल इंटीग्रेशन को कैसे अचीव कर सकते हैं। इसमें भी जो है ना ये टॉपिक, ठीक है, आपको टॉपिक आना चाहिए, ठीक है, कि भैया क्या है एग्जैक्टली, इसके लिए भी आपका काफ़ी पूछ लिया जाता है। चलो ठीक है, तो that's all for this video, ठीक है। I will meet you in the next lecture, till then take care, Jai Hind.